अगेन welcome करता हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, Indian Coast Guard की तरफ से Navik general duty, Navik domestic branch और यंत्रिक का जो फॉर्म है वो आ चुका है। दोस्तों, आप लोगों को बताना चाहूंगा फुल नोटिफिकेशन इशू हो चुकी है। फॉर्म 2 जुलाई 2021 से लेकर 16 जुलाई 2021 तक चलेगा। दोस्तों, आप लोग ये नोटिफिकेशन अपने पास डाउनलोड करके जरूर रखिएगा और अपने डाउट्स जो है वो पहले ही क्लियर कर लीजिएगा। चलिए जान लेते हैं कि इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन चाहिए, क्या एज लिमिट चाहिए और कौन-कौन इसको अप्लाई जो है वो कर सकता है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आखिर है क्या। दोस्तों, आपको बताना चाहूंगा कि ये जो फॉर्म की फुल नोटिफिकेशन है आपको हमारे पेज समझ आया क्या डॉट इन के ऊपर भी मिल जाएगी। अगर आप इस पेज पे विजिट करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। 2018 से ये पेज अपडेट होता आ रहा है, 2021 के लिए भी अपडेट हो चुका है। इस पेज पे जब आप आते हैं तो आपको बिल्कुल नीचे आना होता है। नीचे आने पे ही आपको यहां पर आप देख सकते हैं कि डिटेल एडवर्टाइजमेंट का लिंक दिया जाता है और अगर किसी को आवेदन करना होता है तो उसको ये लिंक दिया जाता है। तो आप अपने पास ये पेज का लिंक जो है वो सेव जरूर कर लीजिएगा। बाय the way, आप सबको यहां पे बताना चाहूंगा कि इस वैकेंसी के लिए टोटल, सॉरी इन डिपार्टमेंट के लिए जो वैकेंसी आई है वो 350 प्लस आई है, जिसमें यंत्रिक, नविक डोमेस्टिक ब्रांच और जनरल ड्यूटी है। दोस्तों, आप लोगों ने ऑनलाइन ही आवेदन करना है, ऑल ओवर इंडिया से आप कर सकते हैं। मुंबई, चेन्नई, कोलकाता एंड नोएडा में इनके तकरीबन एग्जामिनेशन सेंटर जो हैं वो रहते हैं और इनका जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो रिटन टेस्ट होता है, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होता है और मेडिकल होता है। चलिए आपको बता देता हूं कि इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स क्या है। दोस्तों, इसके एग्जाम का रिजल्ट तकरीबन 30 डेज में आ जाता है स्टेज 1 का, और इसकी जो ट्रेनिंग है नविक जीडी यंत्रिक की वो फरवरी 2022 में शुरू हो जाएगी। ट्रेनिंग नविक जीडी की अप्रैल 2022 में शुरू होगी और जो आपका एग्जाम है वो तकरीबन सितंबर 2021 तक हो जाएगा। navik DB के लिए जो आपका एग्जाम है वो अक्टूबर 21 तक हो जाएगा और नविक जीडी यंत्रिक के लिए जो आपका एग्जाम है वो अर्ली फेब 2020 में टेंटेटिव जो थर्ड एग्जाम रहेगा वो हो जाएगा। ठीक है, तो ये बात ध्यान रखिएगा। टेंटेटिव स्टेज जो सेकंड एंड थर्ड फोर्थ है एग्जाम डेट्स की वो अर्ली अप्रैल 2000। अब आप पूछोगे इसमें दो दो एग्जाम हो रहे हैं, दो दो एग्जाम नहीं है एक्चुअली, आपका फिजिकल भी होना है, आपका रिटर्न भी होना है, तो ये वो दोनों चीजें हैं, मेडिकल भी है, तो ये तीन चीजें रहती है। तो इसलिए आप ये मत समझिएगा कि आपके दो एग्जाम होने वाले हैं, एग्जाम एक ही होने वाला है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं इसमें फिजिकल क्राइटेरिया का। तो मिनिमम 150 सेंटीमीटर तो हाइट होनी चाहिए, चेस्ट 5 सेंटीमीटर फुलाना आपको आनी चाहिए। देखिए इसमें जो फिजिकल फिटनेस टेस्ट है वो आपकी 1.6 किलोमीटर की रनिंग होने वाली है, जो कि 7 मिनट आपको दिए जाते हैं, लेकिन आप अपना स्टेमिना अच्छा बनाइए और इसको कोशिश कीजिए Indian Army के साथ कंपेयर करने की, 5:40 में कवर कर लीजिएगा। 20 उठक बैठक होंगे और 10 पुशअप्स होंगे।
अब बात कर लेते हैं यहाँ पे क्वालिफिकेशन को लेकर। दोस्तों नविक जनरल ड्यूटी के लिए आप मिनिमम 12वीं पास होने चाहिए, मैथ और फिजिक्स आपका सब्जेक्ट होना चाहिए। दोस्तों नविक डोमेस्टिक ब्रांच के लिए मिनिमम आप 10th पास होने चाहिए। यंत्रिक के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे मिनिमम 10th पास तो होने ही चाहिए और साथ में आपके पास डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल हो वो चल जाएगा, या फिर मैकेनिकल में है वो भी चल जाएगा, इलेक्ट्रॉनिक में चल जाएगा, टेलीकम्युनिकेशन रेडियो पावर में चल जाएगा, और ये AICTE के थ्रू ही वैलिड होना चाहिए, उनके थ्रू ही आपको मिला होना चाहिए। 18 ईयर से लेके 22 साल तक आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप नविक जीडी के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका जन्म 1/2/2000 से लेके 31/1/2004 के बीच में होना चाहिए। अगर आप navik DB के लिए अप्लाई करते हैं डोमेस्टिक ब्रांच के लिए तो आपका जन्म 1/4/2000 से लेके 31/4/2004 के बीच में होना अनिवार्य है। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन फीस की, तो टू फिफ्टी रुपीज फीस है। एस सी एस टी को कोई भी फीस पे नहीं करनी है। सैलरी की मैं बात नहीं करना चाहूंगा। लास्ट डेट बता दूं 16 जुलाई 2021 है। तो जो लोग आवेदन करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं आवेदन करना, वो हमारी ये वीडियो भी जरूर देख लीजिएगा। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एनडीए के फॉर्म का लिंक भी दे रहा हूं। 12वीं पास अभी एनडीए का फॉर्म चल रहा है 400 वैकेंसी के साथ, इसको भी जरूर अप्लाई कर लीजिएगा। Defence की जॉब है जिसमें नेवी, एयरफोर्स के आपको आर्मी के जो, अ, फॉर्म्स हैं वो इसके अंदर मिल रहे हैं, तो जरूर आवेदन कीजिए। अभी कुछ दिन पहले ही हमने वीडियो डाला है, उस वीडियो को भी जरूर देख लीजिएगा। मिलता हूं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड में आपको मेरे सारे सोशल मीडिया के लिंक्स मिल जाएंगे, अगर आपकी कोई भी क्यूरी होगी आप वहां पे मुझे भेज सकते हैं, कमेंट भी कर सकते हैं। मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। बेल आइकन के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि अगली वीडियो का अपडेट आपको टाइम।